नमस्कार मैंनी शांत और आप देख रहे हैं दिललन टॉप साल 2020 का पहला सूर्ग रहन 21 जून को दिखाई देगा सीधी सी बात की चंद्रमा धर्थी और सूरज के बीच में आ जाएगा नेरू प्लेनेटरियम का कहना है कि यह एनुलर सोलर एकलेप्स यानी सूरग रहन है मतल जब चंद्रमा जब सूरज को ढखेगा तो आगल बगल से सूरज की रोशनी चंकर दिखेगी अंगूर्थी जैसा आग का गोला बनेगा 21 जून को धर्थी के नौर्थ पोल पर सबसे लंबा दिंग भी होता है वैसे इस दिन अंतर राश्ट्री योग दिवस भी पढ़ता ह कहां कहां कितने बजे देश के लगबत सभी हिस्सों में सूर्ज रहट दिखेगा इसके लावाए एश्या के कई दूसरे देशों अप्रीका प्रशानत और हिंद माहसागर यूरोप के कुछ हिस्सों और ऑस्ट्रेलिया में भी दिखेगा भारत में इसकी शुरुआत सुब सबसे पहले ये गुजरात के भुज में दिखेगा सुबह नौ अठावन पर और असम के डिप्रुगड में धाई बजे के आसपास खत्म होता हुआ दिखेगा साथी ये अनूपगड, सूरतगड, सिरसा, जाखल, कुरुख, शेत्र, यमुनानगर, देहरादून, तपोवन और जोशी मठ जैसे इलाकों से दिखेगा, इसके बाद भारत में अगले 28 महिनों तक कोई सूरी ग्रहन नहीं दिखेगा, अगला सूरी ग्रहन भारत में 25 अक्टूबर 2022 को दिखाई पड़ेगा, इससे पहले 26 दिसमबर 2019 को भारत में सूरी ग्रहन दिखा था, 2020 का दूसरा स बखारत से नहीं दिखेगा, दुनिया के दूसरे हिस्सों से दिखेगा, सूरिग्रहट दूरबीन, स्पेशल गॉगल्स या किसी स्क्रीन मतलब मोबाइल या शीशा इनसे देखना चाहिए, सीधे देखने पर आँखों के रेटिना पर असर पड़ता है, लेकिन सूरिग्रहट को लेकर तमाम तरह की फरजी बात में भी बताई जाती है, जैसे इसका प्रेग्नेंट महिलाओं पर असर पड़ता है, खाना नहीं बनाना चाहिए, नाहीं खाना चाहिए, सोना नहीं चाहिए वगर वगर, खड़े रहना चाहिए या बैटना इस बारे में नहीं बताई गया है, पुल मिलाकर इस दौरान सिर्फ एक काम करना चाहिए, इन फरजी बातों से दूर रहना चाहिए, तो सूरी ग्रहांड क्या होता है? धर्ती सूरज के इडगड़ घूम रही है, चंद्रमा धर्ती के चक्कल लगा रहा है, सब सोलर सिस्टम का खेल है, होता ये है कि कई बार ये तीनों एक सीधी लाइन में आ जाते हैं, कई बार चंद्रमा सूरज और पित्वी के बीच आ जाता है और सूरज को ढख लेता है, सूरज की पूरी रोशनी धर्ती तक नहीं पहुंच पाती, बस यही है सूरी ग्रहांड या डोलर एक्लिप्स, तीन तरह के सूरी ग्रहांड होते हैं, पहला आशिक सूरज ग्रहांड इसमें चंद्रमा सूरज के कुछ हिस्से को ही ढख पाता है, दूसरा पूर्ण सूरज ग्रहांड इसमें चंद्रमा पूरी तरह से सूरज को ढख लेता है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें से जूप पर देख रहा हैं तो पीच को लाइक करें और ललन टॉप के आप डाउनलोड करना न भूलें धन्यवाद